हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। दोस्तों, महाराष्ट्र के पूर्व होम मिनिस्टर Anil Deshmukh से जुड़ी एक update है स्पेशल सीबीआई कोर्ट से, और update ये है कि स्पेशल सीबीआई कोर्ट ने साफ-साफ कहा है कि प्राइमा फेसी यह साबित होता है, यह एस्टैब्लिश होता है कि Anil Deshmukh ने सचिन वाजे को यूज़ किया था बार ओनर से ब्राइब मनी वसूली करने के लिए। जी हाँ दोस्तों, कोर्ट ने यह साफ-साफ कहा है। दोस्तों, स्पेशल सीबीआई कोर्ट ने यह भी कहा है कि जो विटनेसेस के स्टेटमेंट हैं उनसे भी यह साबित होता है कि Anil Deshmukh ने सचिन वाजे को यूज़ किया था और मीटिंग हुई थी सचिन वाजे के साथ Anil Deshmukh की और Anil Deshmukh की पीए के साथ, और इस मीटिंग के दौरान यह साबित होता है कि ब्राइब मनी की डिमांड की गई थी और ब्राइब मनी वसूली भी गई थी। दोस्तों, यह कोर्ट ने कहा है और यह साबित होता है विटनेसेस के स्टेटमेंट से। दोस्तों, स्पेशल सीबीआई कोर्ट ने यह भी कहा कि सचिन वाजे के जो कन्फेशनल स्टेटमेंट है, कन्फेशनल स्टेटमेंट से यह साबित होता है कि ब्राइब मनी कलेक्ट किया गया था on the behalf of Anil Deshmukh, यानी कि Anil Deshmukh के कहने पर ब्राइब मनी को कलेक्ट किया गया था और इसे कुंदन शिंदे जो कि एक्यूज नंबर थ्री हैं उनको यह ब्राइब मनी दिया गया था। तो दोस्तों, कोर्ट ने साफ-साफ कहा है कि Anil Deshmukh ने सचिन वाजे को यूज़ किया, ब्राइब मनी कलेक्ट किया गया उनके कहने पर और कुंदन शिंदे जो कि एक्यूज नंबर थ्री हैं उनको यह दिया गया था। ये डिटेल्ड रिपोर्ट में कोर्ट ने कहा है। आपको दोस्तों मैंने बताया था कि Anil Deshmukh का जो बेल एप्लीकेशन था वो रिजेक्ट कर दिया था कोर्ट ने, और अब डिटेल्ड उनका जो बेल ऑर्डर है उसमें यह साफ-साफ कोर्ट ने कहा है। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि Anil Deshmukh अभी जेल में ही हैं और इस महीने वो पूरे जेल में रहेंगे और, अ, नवंबर के फर्स्ट वीक में हो सकता है फिर से उनका जो बेल एप्लीकेशन हो वो मूव हो और उनके जो वकील हैं फिर से कोशिश करें उनके बेल के लिए। तो दोस्तों, आप बने रहिएगा मेरे चैनल से, जैसे जैसे Anil Deshmukh से जुड़ी कोई खबर आएगी मैं आप तक जरूर पहुंचाऊंगा। मिलता हूं अगले वीडियो में। Bye bye.